नमस्कार, welcome you guys once again. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, B.sc part third के लिए यूनिट थर्ड का लेक्चर नंबर एट लेकर आए हैं हम आज। इससे पहले हम पिछले सात लेक्चर्स पढ़ चुके हैं। हम क्या पढ़ रहे थे? हम इसमें हमारे जो Carbohydrates हैं उनके बारे में पढ़ रहे थे। हमें बेसिकली किसके बारे में पढ़ना था? Carbohydrates में भी हमें केवल किसके बारे में पढ़ना था? मोनोसेकेराइड्स के बारे में पढ़ना था। तो हमने डिफरेंट डिफरेंट मोनोसेकेराइड्स, मतलब डिफरेंट क्या, जो इंपॉर्टेंट मोनोसेकेराइड था ग्लूकोज, उसके बारे में देखा। जैसी रिएक्शंस ग्लूकोज की होती हैं उसी तरह के रिएक्शंस कौन देता है? फ्रक्टोज भी देता है। इसके बाद फिर हमने ओसाजोन फॉर्मेशन देखा था जो कि इंपॉर्टेंट था, ओसाजोन फॉर्मेशन। इसके बाद हम इंटर कन्वर्जेंस कर रहे थे। इंटर कन्वर्जेंस मतलब एक तरह की Carbohydrates यानी एक तरह की शुगर को दूसरी तरह की शुगर में चेंज करना, यानी कि एल्डोज। मोनोसेकेराइड्स कितने टाइप्स के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, एक एल्डोज होते हैं और एक कीटोज होते हैं। तो एल्डोज से कीटोज बनाना, कीटोज से एल्डोज बनाना, जिसमें हमने देखा था ग्लूकोज से फ्रक्टोज, फ्रक्टोज से ग्लूकोज, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हैं और ज़्यादातर यही पूछे जाते हैं आपके एग्जाम्स में, इसलिए हमने लिए थे, वरना और भी कोई एल्डोज भी ले सकते हैं, उससे कोई दूसरा कीटोज बना सकते हैं ना, तो ऐसे कर सकते हैं। इसके अलावा हमने क्या देखा था, एल्डोज का एल्डोज में परिवर्तन भी देखा कि अगर हमको लोअर एल्डोज दिया जाए, लोअर एल्डोज मतलब कम कार्बन वाला कोई एल्डोज दे दिया जाए, तीन कार्बन वाला या चार कार्बन वाला, और बोले कि पाँच कार्बन वाला या छः कार्बन वाला क्या बनाओ, पाँच कार्बन या छः कार्बन वाला एल्डोज बनाओ। जैसे कि हमने देखा था पाँच कार्बन वाले एल्डोज, यानी कि अरेबिनोज से क्या बनाया था हमने, ग्लूकोज बनाया था, यानी निम्नतर से क्या बनाया था, उच्चतर बनाया था, उच्चतर एल्डोज में परिवर्तन किया था। अब हम उसका उल्टा देखेंगे। अगर हमको कह दे, आपको दे दे एग्जाम में क्या दे दे, उच्चतर दे दे, कोई उच्चतर एल्डोज दे दे और कहे कि चलो इससे निम्नतर बनाओ, यानी कि उल्टा दे दे, कल वाला जो रिएक्शन हुआ था उसका उल्टा दे दे। ग्लूकोज से कहे कि तुम बनाओ, डी ग्लूकोज दिया है तुमको, और यूँ कहें कि क्या बनाओ, डी अरेबिनोज बनाओ, ठीक है। तो कैसे करोगे ये चेंज, कैसे बनाओगे? तो ज़रूरी नहीं ग्लूकोज ही दे, आपको ये दे सकता है कि, कि कोई उच्चतर एल्डोज से क्या बनाओ, निम्नतर एल्डोज बनाओ, या डायरेक्ट ये दे सकता है ग्लूकोज से क्या बनाओ, अरेबिनोज बनाओ, या केवल ये भी दे सकता है कि एल्डोहेक्सोज, एल्डोहेक्सोज मतलब एक छः कार्बन वाला एल्डोज, एल्डोहेक्सोज मतलब छः कार्बन वाला एल्डोज दिया है, उससे आप पाँच कार्बन वाला एल्डोज बनाओ, ठीक है। तो आज हम जो देखने वाले हैं इंटर कन्वर्जन वो क्या है, वो हम देखने वाले हैं उच्चतर एल्डोज का निम्नतर एल्डोज में परिवर्तन।
परिवर्तन। ठीक है, उच्चतर एल्डोज का निम्नतर एल्डोज में परिवर्तन। या ये भी दे सकता है उच्चतर एल्डोज में क्या ले लिया, ग्लूकोज ले लिया, डी ग्लूकोज, तो ये दे सकता है डी ग्लूकोज। उच्चतर में कौन दिया, डी ग्लूकोज का निम्नतर, निम्नतर मतलब डी अरेबिनोज जो हमने कल किया था उसका उल्टा, डी अरेबिनोज में परिवर्तन। ठीक है, तो ये करना है हमें, कौन सा इंटर कन्वर्जन करना है, ग्लूकोज से अरेबिनोज बनाना है या उच्चतर से लोअर बनाना है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, उच्चतर से लोअर बनाना है, यानी कि एक कार्बन को कम करना है। कल हमने क्या किया था, चेन को बढ़ाया था, एक कार्बन को ऐड किया था, और आज हमको क्या करना है, चेन को घटाना है, यानी कि एक कार्बन को क्या करना है, डिक्रीज करना है। इसीलिए ये जो रिएक्शंस होते हैं, इंटर कन्वर्जन होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, इंटर कन्वर्जन भी बोल सकते हैं, या इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें बोलते हैं चेन डाउन। जैसे कल वाले जो रिएक्शंस थे उनमें क्या बोला था हमने, उनको चेन अप, एक कार्बन बढ़ा था इसलिए चेन अप रिएक्शन, और यहाँ पर एक कार्बन कम होगा, घटाएँगे हम, तो इनको क्या बोलते हैं, चेन डाउन भी बोलते हैं, या चेन शॉर्टनिंग, क्या बोलते हैं इनको, चेन डाउन या चेन शॉर्टनिंग रिएक्शन भी बोलते हैं, चेन डाउन रिएक्शन या चेन शॉर्टनिंग रिएक्शन, या इनको डिग्रेडेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिग्रेडेशन। डिग्रेडेशन मतलब उनका आ, क्या कहते हैं, घटना। डिग्रेडेशन का मतलब होता है क्या, घटना। तो यहाँ पर का एक कार्बन कम हो रहा है, डिग्रेड हो रहा है, इसलिए इनको एक और नाम से भी जानते हैं, क्या, डिग्रेडेशन रिएक्शन। ठीक है, अब हम ये करेंगे कैसे, ग्लूकोज का एरेबिनोज में परिवर्तन करेंगे कैसे, इसके तीन मैकेनिज्म है, हम तीन तरीके से कर सकते हैं। इसके कौन कौन से मैकेनिज्म पढ़ेंगे हम, तीन पढ़ेंगे। पहला तो पढ़ेंगे रफ, रफ डिग्रेडेशन। पहला कौन सा पढ़ेंगे, रफ डिग्रेडेशन। एक पढ़ेंगे हम होल डिग्रेडेशन, क्या है, होल डिग्रेडेशन। तो एक है रफ डिग्रेडेशन मेथड, दूसरा है होल, होल्स डिग्रेडेशन मेथड। ये रफ डिग्रेडेशन मेथड, या इसको हिंदी में बोलूं तो क्या बोलूंगी, रफ की विधि। एक पढ़ेंगे हम होल, होल की विधि, और एक और पढ़ेंगे हम वीरमांस, वीरमांस मेथड, वीरमान विधि, वीरमान विधि। तीन तरह के मेथड्स हैं। अगर हमको डी ग्लूकोज से क्या बनाना है, डी अरेबिनोज बनाना है, तो इसको हम तीन तरीके से रिएक्शन करा सकते हैं, तीन तरह के इंटरकन्वर्जन करा सकते हैं। हम बारी बारी से तीनों पढ़ेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं किससे, रफ डिग्रेडेशन मेथड या रफ की विधि से। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, रफ की विधि में क्या होगा, यहाँ पर अगर हम स्टेप्स में बांटें तो एल्डोज, जो हमने जो भी हमारा एल्डोज लिया है, क्या करेंगे, यह यहाँ लिख सकते हैं, यह निम्न पदों में होता है। ये कैसे होता है, निम्न पदों में होता है। सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले स्टेप में क्या होगा, हमारे पास क्या दिया है, एल्डोज दिया है, कौन सा, ग्लूकोज दिया है। तो ग्लूकोज का क्या होगा, सबसे पहले डी ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा। डी ग्लूकोज का ऑक्सीकरण किसमें होगा, ग्लूकोनिक एसिड में होता है, जो हम अब तक करते आ रहे हैं, कई बार किया है हमने। डी ग्लूकोज का ऑक्सीकरण करेंगे किसमें, ग्लूकोनिक एसिड में करेंगे। फिर उसके बाद क्या होगा, फिर उसके बाद क्या करेंगे हम इसमें, फिर हम इसको क्या करेंगे, किसी कैल्शियम के लवण, क्या करेंगे इसे, फिर इसे किसी कैल्शियम के लवण के साथ रिएक्शन कराएँगे। ठीक है, दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ लिख सकते हैं कैल्शियम के लवण, किसके साथ, कैल्शियम के लवण, कैल्शियम के लवण भी ले सकते हैं और हम यहाँ पर, ठीक है, तो क्या करते हैं हम फिर यहाँ से लिखेंगे, फिर कैल्शियम का लवण बनाकर फेंटोन अभिकर्मक, एक अभिकर्मक यूज करते हैं हम यहाँ पर, कौन सा अभिकर्मक करेंगे, फेंटोन अभिकर्मक के साथ क्या करते हैं हम इसे, जब इसे हम फेंटन अभिकर्मक के साथ अभिकृत करते हैं यानी अभिक्रिया कराते हैं तो क्या बनता है, कराने पर CO2 का अणु, CO2 क्या करती है, CO2 बाहर निकलकर क्या बनाता है, संगत, संगत निम्नतर एल्डोज का निर्माण करता है। क्या होगा यहाँ पर? सबसे पहले हम ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कराएँगे ग्लूकोनिक एसिड में, फिर उस क्या करेंगे, फिर उसका रिएक्शन कराएँगे कैल्शियम के किसी लवण के साथ, तो क्या बनेगा, एक कैल्शियम का लवण बनेगा और उसको फिर हम रिएक्शन कराएँगे फेंटोन अभिकर्मक के साथ, जिससे एक CO2 का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा और हमको हमारा एल्डोज मिल जाएगा, जिसमें एक कार्बन घट चुका होगा, कम हो जाएगा। अब देखते हैं कि ये होता कैसे है। तो हमारे पास डी ग्लूकोज है, ये है हमारे पास, बना लेते हैं, बार बार बनाते आ रहे हैं, फिर से बना लेते हैं। क्या है ये हमारे पास? ये है हमारे पास डी ग्लूकोज। क्या है ये हमारे पास? ये है हमारे पास डी ग्लूकोज। ये जो दिया हुआ है डी ग्लूकोज दिया है। तो सबसे पहले स्टेप में हम क्या कराएँगे, इसका ऑक्सीडेशन कराएँगे, इसको ऑक्सीकृत कराएँगे। अब अगर आपने ग्लूकोज का ऑक्सीकरण में पहले भी रिएक्शन करा चुके हैं ग्लूकोज के ऑक्सीकरण की, वहाँ हमने क्या किया था, अगर हम किसी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को लेंगे तो ये भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा, साथ में ये वाला ग्रुप भी ऑक्सीडाइज हो जाता है। लेकिन हमें इसे ऑक्सीडाइज नहीं करना, इसे कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, केवल किसको ऑक्सीडाइज करना है, केवल किसे ऑक्सीकृत करना है, केवल एल्डिहाइडिक ग्रुप को ऑक्सीकृत करना है। तो हमें एक ऐसा रिएजेंट लेना पड़ेगा जो इतना ज़्यादा रिएक्टिव ना हो, यानी बहुत ज़्यादा क्रियाशील ना हो। तो क्या लेते हैं हम यहाँ पर, बी are to ले लें, B R two water, bromine water ले लें। क्या ले लें हम, ब्रोमीन वाटर ले लें। तो ब्रोमीन वाटर से क्या हो जाता है, सी एच ओ ग्रुप जो है वो ऑक्सीकृत होकर क्या बना लेता है, सी ओ एच बना लेता है। बाकी का ऐसे का ऐसे ही रहेगा, कोई रिएक्शन नहीं हुई। क्या बन गया ये, ग्लूकोज था, सी एच ओ ग्रुप जो था इसमें, एल्डिहाइडिक ग्रुप जो था वो ऑक्सीकृत होकर किसमें चेंज हो गया, एसिड ग्रुप में। ग्लूकोज से बना है इसलिए इसी का नाम क्या था, ग्लूकोनिक एसिड। क्या बना है यहाँ पर, ग्लूकोनिक एसिड बना है। क्या बन गया, ग्लूकोनिक एसिड। अब आगे क्या करेंगे हम, इसकी किसी कैल्शियम के लवण के साथ रिएक्शन कराएँगे, या मैं इसको ऐसे खोल कर लिख दूँ, C double bond O, O और एच। क्या है ये, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, है ना। अब मैं कोई कैल्शियम का लवण ले लिया, कोई सा भी ले सकते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी ले सकते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट भी ले सकते हैं। मैंने क्या ले लिया, कैल्शियम कार्बोनेट ले लिया। क्या ले लिया, calcium carbonate, C O O H है। अब यहाँ पर क्या है, सी ओ ओ एच, और ये क्या है, एसिड होता है। एसिड क्या करता है, एच प्लस देता है। एसिड क्या करता है, एच प्लस देता है। तो ये जो है ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा ऑक्सीजन पर, और H plus क्या हो जाएगा, ये हाइड्रोजन जो है वो H plus के रूप में बाहर निकल जाएगा। ये हाइड्रोजन क्या करेगा, H plus के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा सी ओ माइनस, बाकी का एज it is मैं ऐसे लिख सकती हूँ, सी एच ओ एच का होल फोर, यहाँ ऐसे लिख लूँ, O H H और बाकी को लिख दिया मैंने सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H इस कार्बन को मैंने इसलिए बाहर लिखा क्योंकि अगला रिएक्शन यही होने वाला है, ठीक है? अब ये क्या बनाएगा? कैल्शियम का लवण बनाएगा। क्या बनाएगा ये? कैल्शियम का लवण बनाएगा ये। तो यहाँ पर क्या फॉर्म होगा सबसे पहले? कैल्शियम का लवण फॉर्म होगा। ये जो नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पर कैल्शियम रहेगा पॉजिटिव चार्ज तो क्या करेगा? नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज मिलकर क्या बनाएँगे? लवण बनाएँगे। तो यहाँ पर ऐसे मैं लिख सकती हूँ, यहाँ पर इस तरीके से होल ट्वाइस रहेगा और यहाँ पर क्या रहेगा? सी ए टू प्लस क्या रहा? C A two plus calcium पर पॉजिटिव चार्ज होता है प्लस टू का तो इसके दो मॉलिक्यूल को क्या करेगा ये? ये जो बना है नेगेटिव चार्ज वाला ग्लूकोनिक एसिड या ग्लूकोनेट आयन क्या बने होंगे इससे हम इसे? ये तो ग्लूकोनिक एसिड था और ये क्या बन गया? नेगेटिव चार्ज रहा इस पे, जैसे प्रोटॉन इससे बाहर निकल गया, ये क्या बन गया? ग्लूकोनेट आयन बन गया। तो दो ग्लूकोनेट आयन को एक कैल्शियम क्या करेगा? स्टेबलाइज करेगा। यानी कि जैसे कि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल होंगे और बीच में कौन होगा? कैल्शियम। एक मॉलिक्यूल इधर और एक मॉलिक्यूल इधर। तो इसी को क्या बोलेंगे हम? कैल्शियम लवण। क्या बोलेंगे हम इसको? कैल्शियम लवण बना। अब इसकी रिएक्शन कराएँगे हम किसके साथ? मैं इसे ऐसे लिख दूँ। अब इसकी रिएक्शन कराएँगे हम फेंटोन अभिकर्मक के साथ। फेंटोन अभिकर्मक क्या है? F E S O four और H two O two hydrogen peroxide और सोडियम सल्फेट का मिक्सचर। हाइड्रोजन परऑक्साइड और सोडियम सल्फेट का मिक्सचर, इसे बोलते हैं हम क्या? फेंटन अभिकर्मक। क्या बोलते हैं हम इसे? इसे बोलते हैं हम फेंटन रिएजेंट। कौन सा रिएजेंट है ये? Fenton's reagent. Fenton's reagent, Fenton अभिकर्मक। अब ये क्या करता है फेंटोन अभिकर्मक? यहाँ पर आयरन मौजूद है। आयरन एक संक्रमण तत्व है, ठीक है। आयरन दो तरह की ऑक्सीकरण अवस्था में पाया जाता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा। आयरन प्लस टू भी प्रदर्शित करता है और आयरन प्लस थ्री भी प्रदर्शित करता है। तो यहाँ से फेंटोन अभिकर्मक से जो हमको आयरन प्राप्त होगा, फेंटोन अभिकर्मक से जो हमको आयरन प्राप्त होगा वो कौन सा होगा? प्लस थ्री होता है। कौन सा प्राप्त होता है? प्लस थ्री। तो यहाँ पर क्या होगा हमारे पास, मैं इसको ऐसे ले लूँ, कैल्शियम हटा दूँ, मुझे आगे का रिएक्शन दिखाना है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं, ये बना नेगेटिव चार्ज वाला कैल्शियम आयन बना, कैल्शियम सॉल्ट बना, तो उसमें ऑक्सीजन पर क्या रहेगा? नेगेटिव चार्ज। हमारे पास एफ ई थ्री प्लस है, यहाँ से हमको क्या प्राप्त होगा? आयरन प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में प्राप्त हुआ। आयरन प्राप्त हुआ किसमें? प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में। क्या करेगा ये? प्लस थ्री में पॉजिटिव चार्ज है, इसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अगर इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल गया तो ये किसमें चेंज हो जाएगा? एफ ई प्लस टू में चेंज हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा प्लस टू में। ये इलेक्ट्रॉन इसे कहाँ से मिला? ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज है ना, यहाँ से ये क्या कर लेगा? एक इलेक्ट्रॉन को ले लेगा। यहाँ से नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मतलब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, नेगेटिव चार्ज है। अब यहाँ से ये जो एक इलेक्ट्रॉन था ये किसने ले लिया? आयरन ने ले लिया, इलेक्ट्रॉन ले लिया और किसमें चेंज हो गया? Fe2+ में। और यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पर बनेगा हमारे पास ओ रेडिकल। एक, एक इलेक्ट्रॉन तो चला गया कहाँ, मैं ऐसे लिख दूं, बाकी का सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H, दिख तो रहा होगा। हम्म। दो इलेक्ट्रॉन थे, नेगेटिव चार्ज था, एक इलेक्ट्रॉन Fe3+ के पास चला गया और वो Fe3+ किसमें चेंज हो गया? Fe2+ में रिड्यूस हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बचा? ऑक्सीजन पर केवल एक इलेक्ट्रॉन बचा, यानी यहाँ पर क्या बन गया? रेडिकल बन गया। अब हम देखेंगे क्या बोला मैंने, फेंटोन अभिकर्मक के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बाहर निकलता है? CO2 का अणु बाहर निकलता है। कौन बाहर निकलेगा? CO2 का अणु बाहर निकलेगा और एल्डोज का निर्माण करेगा। तो अब मुझे देखना है कि ये जो रेडिकल बना यहाँ से अब CO2 कैसे बाहर निकलेगी, तो हम देखते हैं क्या होगा। ये रेडिकल बना तो ये वाला जो बॉन्ड है ये भी क्या टूटेगा, यहाँ पर समविदलन होगा, ये टूटा, ये टूटेगा तो ये रेडिकल और यहाँ से एक रेडिकल मिलकर क्या CO2 बाहर निकल जाएगी। मैं इसे मिटा दूं, ऊपर ऊपर मिटा दूं क्योंकि मुझे जरूरत पड़ेगी अभी बोर्ड की। ठीक है, यहाँ से Fe3+ ने इलेक्ट्रॉन लिया और किसमें चेंज हो गया? Fe2+ में चेंज हो गया। ये रेडिकल बना। अब ये फ्री रेडिकल ही टूटेगा, यहाँ से क्या टूटेगा? फ्री रेडिकल ही टूटेगा। तो मैं रिएक्शन ऊपर ले जाती हूँ, नीचे जगह नहीं है ना, आपको दिखेगा भी नहीं, तो मैं ऊपर की तरफ ले जाती हूँ रिएक्शन को। कहाँ? ऊपर की तरफ। तो क्या बनेगा यहाँ पर? ये रेडिकल टूटेगा, यहाँ पर हमारे पास होगा एक, हमारे पास होगा OH रेडिकल पहले से ही। क्या होगा? OH रेडिकल। कहाँ से मिलेगा OH रेडिकल? H2O2। H2O2 में परऑक्साइड बॉन्ड होता है ना, HOOH, ये परऑक्साइड बॉन्ड होता है ना H2O2 में। तो ये क्या करेगा, ये परऑक्साइड बॉन्ड टूटेगा फ्री रेडिकल ही। तो यहाँ पर क्या बनेंगे? दो रेडिकल बनेंगे, कौन से? OH रेडिकल। ठीक है, और ये किसको Fe2+ को किसमें प्लस थ्री में ऑक्सीडाइज कर देते हैं, और ये प्लस थ्री क्या करता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेके प्लस टू में चेंज हो जाता है। तो यहाँ से H2O2 के विदलन से हमको क्या मिलेंगे? दो OH रेडिकल मिलेंगे, है ना। तो ये मैंने ले लिया एक OH रेडिकल, कहाँ से मिला है ये हमको? H2O2, अभी दिखाया मैंने H2O2 जो परऑक्साइड बॉन्ड होगा वो टूटेगा, फ्री रेडिकल जनरेट होगा। तो ये फ्री रेडिकल क्या करेगा, ये इस प्रोटॉन को ले लेगा, ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड भी टूटेगा और ये क्या करेगा, इस प्रोटॉन को ले लेगा और यहाँ से H2O क्या हो जाएगा, बाहर। इसके अलावा CO2 भी क्या हो जाएगा, बाहर। यहाँ से H2O बाहर निकल गई और यहाँ से कौन बाहर निकल गई, CO2 बाहर निकल गई। और फाइनली हमको क्या मिला, हमको मिला C double bond O H और यहाँ पर सी एच ओ एच का होल थ्राइस और C H two O H. अब कितने कार्बन रह गए, तीन और एक चार और एक पाँच, और ये क्या बन गया हमारे पास, डी अरेबिनोज। क्या बन गया ये हमारे पास, डी अरेबिनोज। दिख तो रहा है ना आप लोगों को क्या हुआ वहां पर? नहीं दिख रहा तो मैं थोड़ा बड़ा बड़ा बना दूं ताकि आप लोगों को क्लियर दिखे कि यहाँ पर क्या हुआ। हमने ये लिया है F E S O four H two O two, यहाँ पर एच टू ओ टू है, ये होता है एच टू ओ टू, ठीक है। तो जो ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच परऑक्साइड बॉन्ड है ये टूटेगा फ्री रेडिकली। तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, यहाँ से हमको मिलेंगे दो ओ एच रेडिकल। यहाँ से क्या मिलेंगे, दो ओ एच रेडिकल। और ये किसको ऑक्सीडाइज कर देता है, एफ ई प्लस टू को प्लस थ्री में ऑक्सीडाइज कर देता है। किसमें, प्लस थ्री में। और ये प्लस थ्री आयरन जो है, ये जो प्लस थ्री आयरन है, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है और यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है, तो यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ पर ऑक्सीजन पर एक रेडिकल बन जाता है, ऑक्सीजन पर एक रेडिकल बन जाता है। मैं थोड़ा बड़ा बड़ा लिख दूं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। बाकी सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे है C H two O H. यहाँ रेडिकल बना। अब क्या होगा, ये जो बॉन्ड है कार्बन वाला, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, तो ये दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये जो एक इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर इस रेडिकल के साथ कंबाइन हुआ, ये रेडिकल यहाँ आया और ये बॉन्ड यहाँ टूटकर यहाँ गया, तो यहाँ पर कंबाइन हुआ, ठीक है। तो क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, ठीक है, ये बॉन्ड टूटा, समविदलन हुआ। इसका तीर का मतलब को आप समझते होंगे, है ना, मैंने दो तीर बनाए हाफ हाफ, इसका मतलब समझते होंगे, यानी समविदलन हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, समविदलन, यानी बॉन्ड का एक एक इलेक्ट्रॉन, ये मॉलिक्यूल अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर चला जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ रह जाएगा, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के पास है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ कार्बन पर आएगा, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन मिलकर क्या बना लेंगे, बॉन्ड बना लेंगे, और क्या बन जाएगा, सी ओ टू। क्या होगा यहाँ पर, ऐसे है ना, सी ऑक्सीजन पर एक रेडिकल है और ये बॉन्ड टूटेगा तो एक रेडिकल कहाँ पर आएगा, कार्बन पर। ऑक्सीजन पर एक रेडिकल है और एक रेडिकल कहाँ आएगा, कार्बन पर, तो ये दोनों क्या बना लेंगे, बॉन्ड, और ये क्या बन जाएगा, सी ओ टू। क्या बन गया, सी ओ टू। और वही सी ओ टू क्या है, बाहर निकल गई। सी ओ टू क्या हो गई, बाहर निकल गई। दिख तो रहा है, सी ओ टू बाहर निकल गई, ठीक है, सी ओ टू बाहर निकल गई। अब क्या होगा, इस कार्बन पर रेडिकल आएगा। क्या होगा, इस कार्बन पर रेडिकल आएगा, ये तो बाहर निकल गया, एक रेडिकल बचा जो इस कार्बन पर आएगा। यहाँ से एच टू ओ टू से हमको क्या मिला था, एच टू ओ टू से हमें मिला है O H radical. H two O two से क्या मिला है, ओ एच रेडिकल। तो क्या होगा, ये वाला जो बॉन्ड है, यहाँ पर भी तो दो इलेक्ट्रॉन है, ये भी टूटेगा।
कार्बन पर रेडिकल आया है, यहाँ से टूटने से कार्बन पर रेडिकल आया। अब ये बॉन्ड टूटेगा, ऑक्सीजन पर रेडिकल आएगा। रेडिकल रेडिकल बॉन्ड बना लेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा? डबल बॉन्ड। वही डबल बॉन्ड मैंने यहाँ बनाया है और ये इसको ले लेगा तो क्या बाहर हो जाएगा? O H radical, H radical को लेकर क्या बना लेगा? H two O. H two O बाहर निकल गया, सी ओ टू बाहर निकल गया और यहाँ पर रेडिकल और यहाँ पर रेडिकल, इन दोनों ने मिलकर क्या बना लिया? डबल बॉन्ड ओ। क्या बना लिया यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में? डबल बॉन्ड। तो ये बन गया सी डबल बॉन्ड एच। तो इस तरह से क्या हुआ, हमने लिया था ग्लूकोज और ग्लूकोज से हमको फाइनली क्या मिला है? अरेबिनोज। क्या मिला है? अरेबिनोज मिला है, डी अरेबिनोज। तो ये कौन सा मेथड था? ये रफ मेथड था। कौन सी विधि थी? रफ विधि। अगली विधि देखेंगे, अगली विधि देखते हैं कौन सी है। नेक्स्ट लिया है हमने होल, होल की विधि, Wohl's method, Wohl's degradation method या होल्स मेथड, होल की विधि। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, होल विधि देखते हैं अब क्या है ये होल्स मेथड। हमें ग्लूकोज दे रखा है, ऐसे लिख सकती हूँ मैं ग्लूकोज को। क्या है हमारे पास? D glucose. सबसे पहले होल मेथड में कौन सा मेथड है ये? होल मेथड है। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगी, ये जो ग्लूकोज दिया है इसकी रिएक्शन कराऊंगी हाइड्रोक्सिल अमीन से। किससे कराऊंगी? हाइड्रोक्सिल अमीन से। हाइड्रोक्सिल अमीन से। ये रिएक्शन मैं पहले भी करा चुकी हूँ, पहले आप जाके देखिएगा जहां पर मैंने ग्लूकोज के रिएक्शंस कराए थे जिस लेक्चर में, वहां पर देखिएगा ये रिएक्शन मैं करा चुकी हूँ और इसका मैकेनिज्म भी बता चुकी हूँ कैसे होता है। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से एच टू ओ का मॉलिक्यूल जो है वो बाहर निकल जाएगा। पीछे देखिएगा पलट के इसका मैकेनिज्म कैसे था, तो एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। तो क्या बनेगा, ये बन जाएगा एन ओ एच, ऑक्साइम बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे सी एच टू ओ एच। क्या बन गया ये? ऑक्साइम बन गया। ग्लूकोज से बना है इसीलिए इसको बोलेंगे ग्लूकोऑक्साइम। ग्लूकोऑक्साइम बन गया। क्या बन गया ये? ऑक्सिम बन गया, ऑक्साइम। ये रिएक्शन पहले भी कराया है, नया रिएक्शन नहीं है। ठीक है, कैसे बना है वहां पर जाके देखिएगा आप मैकेनिज्म में, क्योंकि बार बार मैकेनिज्म बताना पॉसिबल नहीं हो पाता, वरना लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो क्या बनेगा? ग्लूकोऑक्साइम बनेगा।
और हर जगह मैकेनिज्म बार बार रिपीट करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम एक बार मैकेनिज्म बता देते हैं, फिर बार बार उस चीज़ को रिपीट अगर आपको तो रिपीट करनी ही है, क्या करना है आपको? यहाँ पर मैंने जो कराया रिएक्शन अब खुद से जब प्रैक्टिस करोगे, जब कॉपी पर उतारोगे तो खुद से पीछे मैकेनिज्म देखो, फिर दोबारा खुद से करो तो इससे क्या हो जाएगी, तुम लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी, तुम लोगों को मैकेनिज्म करना आ जाएगा उतने ही अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर क्या बना, ग्लूकोक्साइम बना। अब मैं इसकी रिएक्शन कराऊँगी ए सी टू ओ ए सी टू ओ क्या होता है भाई? यह acetic anhydride. A C two O क्या है? एसिटिक एनहाइड्राइड। क्या होता है एसिटिक एनहाइड्राइड? कई बार मैं रिएक्शन करा चुकी हूँ इसकी, तुम लोगों ने भी कई बार देखा होगा। ये है एसिटिक एनहाइड्राइड। ये जो ग्रुप होता है इसको क्या बोलते हैं? एसी बोलते हैं। तो दो एसी और किससे जुड़े हुए हैं? ओ से जुड़े हुए हैं, इसीलिए इसको शॉर्ट में क्या लिखते हैं? ए सी टू ओ। क्या लिखते हैं? ए सी टू ओ। दो एसी ग्रुप ऑक्सीजन से लिंक्ड है। ये क्या है? एसिटिक एनहाइड्राइड है। क्या है ये? एसिटिक एनहाइड्राइड। अब अगर आप लोगों ने कभी अल्कोहल वाला चैप्टर पढ़ा हो तो यहाँ पर आप बता सकते हैं क्या रिएक्शन होगी, क्या रिएक्शन होगी। मैं यहाँ पर, मैं तो डायरेक्ट बनाऊँगी, लेकिन एक बार आपको मैकेनिज्म दिखा देती हूँ यहाँ पर जो रिएक्शन होगी। मान लो हमारे पास कोई अल्कोहल है आर ओ एच, ठीक है, यहाँ पर कितने सारे अल्कोहलिक ग्रुप हैं, यहाँ पर एक और तीन और एक चार, पाँच अल्कोहलिक ग्रुप है। यहाँ पर कितने अल्कोहलिक ग्रुप हैं? पाँच अल्कोहलिक ग्रुप। और ये रिएक्शन मैं करा भी चुकी हूँ, अगर आप लोगों को याद हो ग्लूकोज का जो रिएक्शन कराया था, मैकेनिज्म बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसका मैकेनिज्म मैं बता चुकी हूँ। जहाँ पर हमने ग्लूकोज का रिएक्शन कराया था, किससे? एसाइलेशन रिएक्शन कराया था ग्लूकोज का, वहां पर देखा था क्या बना था? एस्टर बना था, एस्टर या एसिड, एसीटेट, एस्टर या एसीटेट जो बोलते हैं, तो जिससे हमें पता चला था कि ग्लूकोज के अंदर पांच हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं ना, वही रिएक्शन यहाँ पर होनी है जिसमें हमें पता चला था कि ग्लूकोज के अंदर पांच हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं। तो उसका मैकेनिज्म मैंने वहां भी बताया, नहीं पता हो तो दोबारा से देख लीजिए जल्दी से। ये दिया हुआ है, ऑक्सीजन के पास होते हैं लोन पेयर, ठीक है। क्या करेगा ये? डेल्टा नेगेटिव होता है, ये डेल्टा पॉजिटिव होता है। क्यों होता है? हजार बार बता चुकी हूं मैं। ये यहाँ जाएगा ऊपर, नेगेटिव चार्ज आएगा, फिर ये नेगेटिव चार्ज क्या आएगा? वापस आएगा और ये बाहर निकल जाएगा, है ना, ये बाहर निकल जाएगा। और यहाँ से H plus, ये बाहर निकलेगा, O पर माइनस आएगा, O minus क्या कर लेगा? H plus को ले लेगा और ये क्या बना लेगा? ये बना लेगा R O C double bond O C H three. क्या बन गया? इसी को बोलते हैं हम एस्टर। इसी को क्या बोलते हैं? एस्टर भी बोल सकते हैं या बोल सकते हैं क्या बन गया? एसीटेट बन गया। क्या बन गया? एस्टर भी बोलते हैं इसे और एसीटेट भी बोलते हैं। इसका मैकेनिज्म बहुत डिटेल में मैं वहां करा चुकी हूँ, आप देखिएगा वहां पर कैसे होता है, ठीक है। और दोबारा भी बता दिया है कैसे होगा ये रिएक्शन। तो अब मैं डायरेक्ट रिएक्शन लिखती हूँ।
तो क्या होगा यहाँ पर? इन सबसे क्या बनेगा? हाइड्रोक्सिल। ये जो एसिटिक एनहाइड्राइड है किस पर रिएक्ट करेगा? हाइड्रोक्सिल समूह पर। क्या बनेंगे? एसीटेट बनेंगे, पेंटा एसीटेट बनेगा। उसके अलावा यहाँ पर भी कुछ रिएक्शन होगी, क्या होगा? ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल जाएगा। ये जो बॉन्ड है ये यहाँ शिफ्ट होगा तो क्या बन जाएगा? यहाँ बन जाएगा सी ट्रिपल बॉन्ड एन। इसके अलावा कार्बन है, यहाँ क्या बन जाएगा? O C O C H three, यहाँ पर एच तो मौजूद था ही, ठीक है। और यहाँ से क्या बाहर निकल जाएगा? एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। लिख दूं मैं, यहाँ से क्या बाहर निकला है? H two O, O H ये, और यहाँ से H plus, O H minus तो यहाँ से निकलेगा, यहाँ से क्या निकलेगा? ओ एच माइनस, और यहाँ से एच प्लस मिलकर क्या बना लेंगे? एच टू ओ बाहर निकल गया। और बाकी का क्या बना? ये बना C O C O C H three का होल थ्राइस ऐसे लिख सकती हूँ, C H two O C double bond O C H three, ठीक है, एसीटेट बन गया। अब मुझे क्या करना पड़ेगा? अब ये एसीटेट है, इसका जल अपघटन करना पड़ेगा। एस्टर है, ये क्या है? एस्टर हैं। एस्टर का जल अपघटन करने के कई सारे तरीके हैं, मैंने आपको बताए भी हैं। हम क्या कर सकते हैं? एसिड हाइड्रोलिसिस भी कर सकते हैं। एस्टर का जल अपघटन करने के लिए हम एसिड हाइड्रोलिसिस भी कर सकते हैं, बेस हाइड्रोलिसिस भी कर सकते हैं। दोनों तरीके से एस्टर का जल अपघटन किया जा सकता है और वापस से हमको यहाँ पर क्या मिल जाएगा? हाइड्रोक्सिल ग्रुप मिल जाएगा, ठीक है। तो बेस हाइड्रोलिसिस भी कर सकते हैं और एसिड हाइड्रोलिसिस भी कर सकते हैं। बेस में हम क्या ले सकते हैं? मीथेनॉल ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं? Methanol, C H three O H, methanol. तो अब मैं इसकी रिएक्शन किससे कराऊंगी? मीथेनॉल से कराऊंगी, M E O H. M E O H का मतलब C H three O H, इसी को क्या बोलते हैं? ये एम ई ग्रुप और ये ओ एच ग्रुप, तो एम ई ओ एच, ठीक है। मीथेनॉल लिया, या फिर मैं यहाँ पर ये भी ले सकती हूँ, ए जी ओ एच भी ले सकती हूँ। क्या ले सकती हूँ? A G O H, silver hydroxide, silver hydroxide या अमोनियम ए जी एन ओ थ्री भी ले सकती हूँ। क्या ले सकती हूँ? सिल्वर हाइड्रोक्साइड भी ले सकती हूँ, अमोनियम नाइट्रेट भी ले सकती हूँ। कौन सा? Ammonium nitrate, sorry silver nitrate भी ले सकती हूँ। कैसा? अमोनिएटेड, यानी अमोनिया में बना हुआ विलयन ले सकते हैं सिल्वर नाइट्रेट का, या फिर हम मीथेनॉल भी ले सकते हैं। ज़्यादातर हम किसके साथ रिएक्शन कराते हैं? मीथेनॉल के साथ। आपको ज़्यादातर रिएक्शन देखने को मिलेगी किसके साथ? मीथेनॉल, एम ई ओ एच के साथ। तो जैसे ये रिएक्शन होगी, यहाँ से क्या होगा? ये एच और ये सी एन ग्रुप, कौन कौन सा? ये एच और ये सी एन ग्रुप निकल जाता है, यहाँ पर क्या बन जाता है? एच सी एन बाहर निकल गया। क्या हुआ यहाँ पर? एच सी एन बाहर हो जाएगा। इसके अलावा ये जो एसीटेट थे इनका भी अपघटन हो जाएगा और ये वापस किस में चेंज हो जाएंगे? ये जो एसीटेट थे इनका अपघटन हो जाएगा और ये वापस किस में चेंज हो जाएंगे? हाइड्रोक्सिल समूहों में चेंज हो जाएंगे और एक कार्बन पर रिडक्शन हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा? जैसे ही एच सी एन बाहर निकलेगा ये कार्बन किस में चेंज हो जाएगा? एल्डिहाइडिक कार्बन में।
एच सी एन एक कार्बन तो बाहर निकला एच सी एन बाहर निकला तो एक कार्बन तो इसके साथ चला गया एच सी एन के साथ, है ना? तो इस वाले कार्बन पर क्या बन जाएगा? एल्डिहाइडिक ग्रुप तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर बन जाएगा हमारे पास C double bond O H ये बन जाएगा। मैं ऐसे लिखूं C double bond O H और नीचे क्या रह जाएगा हमारे पास? सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे क्या बन जाएगा? C H two O H और यही क्या बन गया हमारे पास? ये बन गया हमारे पास डी अरेबिनोज क्या बन गया हमारे पास? डी अरेबिनोज तो इस तरह से होता है ये रिएक्शन इस तरह से होगा ये कन्वर्जन डी ग्लूकोज से डी अरेबिनोज में। इतने स्टेप्स लगेंगे। ठीक है? कौन सा मेथड है ये? होल मेथड है। कौन सा मेथड है? Hall method Wohl degradation method या इसको होल मेथड भी कह लो, हिंदी में होल की विधि। कौन सी विधि है ये? होल की विधि। सबसे पहले हमने इसमें क्या कराया? हाइड्रोक्सिल अमीन से रिएक्शन कराई। क्या बना? ऑक्साइम बना। ऑक्साइम की रिएक्शन हमने किससे कराई? एसिटिक एनहाइड्राइड। एसिटिक एनहाइड्राइड कहाँ पर रिएक्ट करता है? हाइड्रोक्सिल समूह पर रिएक्ट करता है। और यहाँ से कौन बाहर निकल जाता है? H2O बाहर निकला। तो ये किसमें चेंज हो गया? साइनाइड में। फिर अगले स्टेप में हमने क्या कराया? अपघटन कराया इस किसका? एसिटिक एनहाइड्राइड का MEOH के साथ। किसके साथ? मीथेनॉल के साथ MEOH के साथ। तो क्या हुआ? यहाँ से HCN बाहर निकला और क्या बन गया हमारे पास? डी अरेबिनोज। यहाँ तक के मैकेनिज्म तो आपने पहले देख चुके हैं, मैं पहले करा चुकी हूँ। ये मैकेनिज्म ये भी करा चुकी हूँ, इसका जल अपघटन भी करा चुकी हूँ। लेकिन देखते हैं, दोबारा बता देते हैं आपको, याद हो ना हो, या आपने सेकेंड ईयर में भी ये बहुत किया होगा। इसका जल अपघटन, एस्टर का जल अपघटन सेकेंड ईयर में किया होगा, पता नहीं आपको याद है या नहीं। मैं यहाँ पर मैकेनिज्म बता देती हूँ, ठीक है, कैसे होगा। मैं केवल इतना ले लेती हूँ, इसको मैंने मान लिया आर ग्रुप, क्या मान लिया? आर ग्रुप. हालांकि रिएक्शन तो यहाँ पर भी होगी सेम टू सेम, लेकिन पूरा ले लूंगी तो फिर मैं हर एक स्टेप में फिर सबको रिएक्ट कराना पड़ेगा ना, लेकिन रिएक्शन तो सारी सभी कार्बनों पर एक ही तरह से होगी। तो मैं इस कार्बन पर बता देती हूँ मैकेनिज्म कैसे होगा, बाकी कार्बनों पर भी बिल्कुल सेम टू सेम मैकेनिज्म होगा। तो मैं इसको ऐसे मान लूँ, ये ऐसे है H O C O C S three और इसको मैं ऐसे लिख दूँ सी एन, ठीक है। मेरे पास क्या है, ये है C S three O H है, ठीक है। यहाँ से हमको क्या मिलेगा, ओ माइनस एच प्लस। इस तरह की रिएक्शन पढ़ी होंगी ना आपने अल्कोहल के अंदर। अल्कोहल दोनों तरह की रिएक्शन दे सकता है, जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटता है ऐसी रिएक्शन भी दे सकता है, और जिसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटता है ऐसी रिएक्शन भी दे सकता है। तो यहाँ पर ये किसका काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा। किसका, न्यूक्लियोफाइल। ओ माइनस है यहाँ पर, तो ये ओ माइनस क्या करेगा, न्यूक्लियोफाइल। तो किस पर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफाइल। कहाँ है, यहाँ। ये डेल्टा माइनस है और ये डेल्टा प्लस है। ये कार्बन कैसा है, इलेक्ट्रोफिलिक है, इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। तो ये जो C H three O minus group है यहाँ अटैक करेगा, ठीक है। ये बॉन्ड क्या करेगा, ऊपर जाएगा, ठीक है। अब क्या बनेगा देखते हैं, ओ माइनस, यहाँ पर सी एच थ्री और नीचे क्या आ गया हमारे पास? ओ सी एच थ्री। क्या आ गया? ओ सी एच थ्री। अब क्या होगा, जैसे ये नेगेटिव चार्ज नीचे वापस आएगा ये बॉन्ड इधर टूटेगा। यहाँ पर क्या था? सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ। यहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पर आएगा, है ना, आगे क्या बनेगा? यहाँ से, यहाँ से बनेगा, यहाँ से क्या होगा, ये तो बाहर निकल जाएगा। क्या बाहर निकल जाएगा? C H three C O O C H three, ये तो बाहर निकल गया, ये तो बाहर निकल गया। सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ बना, सी एच थ्री है, ओ सी एच थ्री है, और यहाँ पर ऊपर माइनस आ गया। तो क्या बनेगा? ये बनेगा H bond C, C triple bond N, यहाँ पर क्या है? ओ माइनस है। ओ माइनस क्या करेगा? दिख रहा है ना ओ माइनस, हाँ ओ माइनस है। आगे हमारे पास क्या था? एम ई ओ माइनस और एच प्लस, ऐसे लिख दूं, ये था ना C S three O minus और एच प्लस, यहाँ पर एच प्लस है, यहाँ पर क्या है? एच प्लस है, तो ओ माइनस क्या कर लेगा? इस एच प्लस को ले लेगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा हमारे पास? यहाँ पर बनेगा एच सी ओ एच और यहाँ पर क्या है? सी एन है। क्या है यहाँ पर? सी एन है, ठीक है। इसके बाद क्या रहेगा? इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने बेस लिया है, क्या लिया है हमने? बेस लिया है रिएक्शन में। तो होगा क्या यहाँ से, ये जो बॉन्ड है ओ और एच के बीच में क्या होगा, ये बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पर। जैसे ये बॉन्ड यहाँ से कहाँ शिफ्ट होगा, इस पर शिफ्ट होगा, तो ये H plus बाहर निकल जाएगा यहाँ से। जैसे ही ये बॉन्ड दिख रहा है ना, हम्म, ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ शिफ्ट होगा कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, यहाँ से क्या बाहर निकलेगा H plus, और यहाँ से क्या बाहर निकलेगा सी एन माइनस, यहाँ से H plus निकलेगा और यहाँ से सी एन माइनस। तो क्या बना लेंगे ये H C N, C N minus और एच प्लस मिलकर बना लेंगे एच सी एन, और एच सी एन बाहर निकल जाएगा। और यहाँ पर जो आर ग्रुप लिया था ना, बाकी ग्रुपों को हमने क्या माना था, आर ग्रुप माना था, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा H bond C double bond O, और नीचे क्या रह गए हमारे बाकी के आर ग्रुप, ठीक है। तो इस तरह से, तो इस तरह से ये जो एसिटाइलिक ग्रुप था, ये जो एसिटाइलिक कार्बन था, ये जो एसिटाइल बना हुआ था यहाँ पर, ये एल्डिहाइड में चेंज हो गया। किसमें चेंज हो गया, एल्डिहाइड। फाइनली हमको ये मिल गया, ठीक है। और बाकी के जो एसिटाइल ग्रुप थे वो सेम इसी तरह रिएक्शन करेंगे और इसमें चेंज हो जाएंगे, अल्कोहल में चेंज हो जाएंगे, है ना। बाकी के कार्बन पर क्या होगा, सिर्फ ये वाला रिएक्शन नहीं होगा, एच सी एन बाहर नहीं निकलेगी, बाकी यहाँ तक का रिएक्शन सेम होगा बाकी के कार्बनों पर, बाकी के कार्बनों पर यहाँ तक रिएक्शन सेम होगा और क्या बन जाएंगे, अल्कोहलिक ग्रुप बन जाएंगे। तो इस तरह से ये कन्वर्जन होता है डी ग्लूकोज का, ठीक है। एक एक स्टेप को खोलकर बताया है, एक एक मैकेनिज्म बताया, समझ में आना चाहिए आप लोगों को, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मिटा दूं, अगला मेथड देख लेते हैं।
एक और बच्चा है वीरमान मेथड, ठीक है। लास्ट कौन सा बचा है? वीरमान मेथड, वीरमान विधि, वीरमान्स मेथड। अब ये कैसे होता है? ग्लूकोज से ही करना है कन्वर्जन, तो ग्लूकोज बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ सबसे पहले हमारे पास क्या है? ग्लूकोज है। ग्लूकोज की रिएक्शन क्या करेंगे हम? ग्लूकोज का यहाँ पर बिल्कुल जैसे हमने रफ मेथड में किया था वैसे ही यहाँ पर करेंगे। क्या करेंगे हम यहाँ पर? ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कराएँगे। रफ मेथड में हमने सबसे पहले क्या किया था? ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कराया था माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से। कौन सा लिया था? बी are to water लिया था। इससे ऑक्सीकरण कराएँगे तो यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पर बनेगा सी ओ एच और बाकी का मैं इसे लिख दूँ सी एच ओ एच का होल थ्राइस और C H two O H. बाकी के तो कोई चेंज नहीं होगा, जो भी रिएक्शन होगा इन्हीं दोनों कार्बन पर होगा, है ना। तो ये दोनों कार्बन मैंने अलग से लिख लिए हैं। क्या बन गया मेरे पास? मेरे पास बन गया ग्लूकोनिक एसिड। क्या बना है हमारे पास? ग्लूकोनिक एसिड बना है। अब मैं क्या करूंगी, अगर आपको याद हो, पिछले इंटर कन्वर्जन याद हो तो उसमें हमने क्या किया था, जैसे हमारे पास ग्लूकोनिक एसिड बना, जैसे सॉर्बिटॉल और मैनिटॉल से बनाया था हमने, सबसे पहले क्या बनाया था? ग्लूकोनिक एसिड बनाया था। पिछले इंटर कन्वर्जन में अगर याद हो तो सॉर्बिटॉल और मैनिटॉल ये बनाए थे सबसे पहले, उसके बाद क्या रिडक्शन किया था, फिर उससे क्या बनाए थे? सॉर्बिटॉल और मैनिटॉल बनाए थे। और सॉर्बिटॉल और मैनिटॉल से हमने क्या बनाया था? ग्लूकोनिक एसिड बनाया था। और फिर ग्लूकोनिक एसिड को क्या किया था हमने? हीट किया था। हीट किया था तो यहाँ से क्या बाहर निकला था? एच टू ओ बाहर निकला था। और किसका निर्माण हुआ था? लैक्टोन का। पिछले इंटर कन्वर्जन में करा चुके हैं। एच टू ओ बाहर निकलेगा और क्या बना था? लैक्टोन बना था। तो वही बनेगा यहाँ पर, लैक्टोन बना दें, ओ एच एच एक दो तीन चार, O H H और यहाँ पर C H two O H क्या बन गया? इसका ही नाम तो हमने दिया था। क्या दिया था? गामा लैक्टोन क्या था ये? गामा लैक्टोन पिछले इंटर कन्वर्जन में भी हम बना चुके हैं। क्या बन गया है ये? गामा लैक्टोन बन गया है। अब मैं इसकी रिएक्शन कराऊँगी NH3 के साथ। गामा लैक्टोन की रिएक्शन किससे कराऊँगी मैं? NH3 के साथ। NH3 क्या है? अमोनिया बेस है, ठीक है? यहाँ पर नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर है। यहाँ पर क्या है? कार्बोनिल ग्रुप है। डेल्टा माइनस, डेल्टा प्लस। तो जैसे ही NH3 यहाँ पर अटैक करेगा, ये बॉन्ड क्या हो जाएगा? ब्रेक हो जाएगा। ये जो रिंग है, ये टूट जाएगी, बॉन्ड ब्रेकिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पर बनेगा CO और यहाँ पर NH2 और मैं ऐसे लिख दूँ H। जैसे ही नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड बनाए, नाइट्रोजन पर क्या आ गया? पॉजिटिव चार्ज आ गया। बाकी का ऐसे ही लिख दूँ O H H H O H और यहाँ पर जो ऑक्सीजन है उस पर क्या है? माइनस चार्ज है। ये माइनस चार्ज क्या कर लेगा? इस प्रोटॉन को ले लेगा। ठीक है, ये माइनस चार्ज क्या करेगा? इस प्रोटॉन को ले लेगा। बाकी का मैं ऐसे लिख दूँ O H H C H two O H तो आगे क्या बनेगा यहाँ पर? आगे बनेगा सी ओ एच प्लस तो यहाँ से ले लिया तो यहाँ पर क्या रह गया केवल N H two C O N H two रह गया। और ये ग्रुप क्या कहलाता है? C O N H two group क्या कहलाता है? अमाइड। क्या बन गया ये? एमाइड में परिवर्तित हो गया। क्या बन गया यहाँ पर? एमाइड बन गया। बाकी का मैं ऐसे लिख दूं C H two O H क्या बन गया यहाँ पर? अमाइड बना है। ये अमाइड बना है। अब मैं इसकी रिएक्शन, अब मैं क्या कराऊंगी? एन ए ओ एच डाल दूंगी और सी एल टू मिला, सी एल टू गैस डालूंगी। ठीक है, ये जो बना अमाइड का मिक्सचर बना, इसमें मैं क्या मिला दूंगी? एन ए ओ एच मिला दूंगी। एन ए ओ एच क्या करेगा? एन ए प्लस है, ओ एच माइनस है। एन ए ओ एच किसका काम करेगा? बेस का काम करेगा। किसका काम करेगा? सी एल टू में एन ए ओ एच का मिक्सचर मिला के हमने मिला दिया इसमें, तो ये एन ए ओ एच किसका काम करेगा? यहाँ पर बेस का काम करेगा। बेस क्या करता है? प्रोटॉन लेता है। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं एच और एच, तो यहाँ से क्या मिलेगा? एन ए ओ एच है, बहुत सारा एन ए ओ एच डाला होगा, तो यहाँ से क्या मिलेगा हमें? ओ एच माइनस मिलेगा। और ओ एच माइनस क्या करेगा? प्रोटॉन लेगा, ये बेस का काम करेगा। तो मैं यहाँ ले लूँ, यहाँ से हमें ओ एच माइनस मिला, ओ एच माइनस ने क्या किया? यहाँ से प्रोटॉन लिया, एच टू ओ बाहर निकला। तो यहाँ पर क्या होगा, क्या मिलेगा हमको? हमको मिलेगा C double bond O N H, और इस पर क्या आ जाएगा? माइनस चार्ज आ जाएगा। प्रोटॉन ले लिया उसने तो नेगेटिव चार्ज आ गया। मैं इसको बाकी को ऐसा लिख दूं सी एच, या एक कार्बन को अलग करके सी ओ एच और एच, बाकी का सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और यहाँ पर C H two O H. ठीक है, आगे हमारे पास क्या है? सी एल टू है, सी एल और सी एल। तो नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज आया है, इस पर अटैक करेगा और यहाँ से सी एल माइनस क्या हो जाएगा? बाहर। कौन बाहर निकल जाएगा यहाँ से? सी एल माइनस बाहर निकल जाएगा। ये नाइट्रोजन पर नेगेटिव क्लोरीन पर अटैक करेगा और यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा? दूसरा क्लोरीन, यानी सी एल माइनस बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ से क्या बनेगा? यहाँ से बनेगा C double bond O एन एच और यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है? सी एल जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे आगे मैं ऐसे लिख दूं ओ एच एच, बाकी सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H, ठीक है। अब क्या होगा आगे, फिर से बेस, अभी तो एक प्रोटॉन बचा है ना यहाँ पर, नाइट्रोजन पर अभी क्या बचा है, एक प्रोटॉन बचा है, अभी तो एक और एसिडिक प्रोटॉन बचा है। बेस क्या काम करता है, प्रोटॉन लेने का, कौन सा प्रोटॉन, एसिडिक प्रोटॉन। तो ये प्रोटॉन तो एसिडिक है ना, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, वो प्रोटॉन भी एसिडिक था, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो प्रोटॉन एसिडिक रहते हैं। जैसे ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ प्रोटॉन इलेक्ट्रो आ, क्या होता है, एसिडिक रहता है, क्योंकि वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है ऑक्सीजन। उसी तरह ये नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ प्रोटॉन भी क्या एसिडिक है। बेस क्या करेगा, प्रोटॉन लेगा, फिर क्या बनेगा यहाँ पर, बनेगा C double bond O N, यहाँ पर क्या है माइनस, और क्या है C L, minus C L, और यहाँ पर मैं ऐसे लिख दूं O H H C H O H का whole thrice C H two O H. अब आगे क्या होगा, यहां पर होगा रीअरेंजमेंट। क्या होगा यहां पर, रीअरेंजमेंट। क्या होगा, रीअरेंजमेंट। कैसे रीअरेंजमेंट होगा, मैं इसको ऐसे लिखूं, ठीक है, कैसे रीअरेंजमेंट होगा, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये आएगा इधर, नेगेटिव चार्ज कहाँ आया, कार्बन पर। जैसे ही नेगेटिव चार्ज यहाँ आएगा, कार्बन के बॉन्ड कितने हो जाएंगे, दो और दो चार और एक पांच, पांच बॉन्ड तो नहीं बना सकता। तो ये वाला जो बॉन्ड था, कार्बन और कार्बन के बीच जो बॉन्ड था, ये माइग्रेट हो जाएगा कहां पर, नाइट्रोजन पर चला जाएगा। नेगेटिव चार्ज आया कार्बन पर, तो ये बॉन्ड टूटा, कार्बन और कार्बन के बीच वाला बॉन्ड टूटा, कौन सा टूटा, कार्बन और कार्बन के बीच वाला बॉन्ड टूटा, और ये माइग्रेट होकर कहाँ गया, नाइट्रोजन पर। और जैसे ही ये नाइट्रोजन पर जुड़ेगा, यहाँ से Cl बाहर निकल जाएगी। जैसे ही ये बॉन्ड माइग्रेट होकर नाइट्रोजन पर गया, यहाँ से क्लोरीन क्या हो जाएगी, क्लोराइड Cl minus बाहर हो जाएगा। तो क्या बनेगा यहाँ पर, हमें क्या मिलेगा, हमारा रीअरेंज्ड प्रोडक्ट मिलेगा। क्या मिलेगा हमें एंड में, रीअरेंज्ड प्रोडक्ट। क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी डबल बॉन्ड ओ, या मैं ऐसे लिखूं, ये जो कार्बन था ओ एच, बाकी कैसे लिख दूं, सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H. ये जो कार्बन था माइग्रेट होकर कहाँ चला गया, नाइट्रोजन पर, ठीक है। तो मैंने इसको किससे जोड़ दिया, नाइट्रोजन से। ये जो कार्बन का बॉन्ड था कहाँ चला गया, नाइट्रोजन पर, तो इसको नाइट्रोजन से जोड़ दिया। और नाइट्रोजन से क्या बना हुआ है, डबल बॉन्ड सी, और सी से क्या बना हुआ है, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, ये बन गया। नाइट्रोजन से डबल बॉन्ड सी जुड़ा हुआ है, डबल बॉन्ड सी और सी से जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड ओ, ये बन गया। अब आगे क्या होगा, मैं ये मिटा दूं, पहले नोट कर लीजिए जल्दी से इतना, ताकि मैं मिटा दूं आगे से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, इसको नोट कर लीजिए।
ले लिया स्क्रीनशॉट, कर लिया नोट, तो मैं इसे मिटा देती हूँ। अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, आगे रिएक्शन में अभी हमारे पास बेस बचा हुआ है, है ना, NaOH लिया था ना, NaOH तो एक्सेस में लिया था। अब ऐसा तो नहीं है NaOH से केवल एक ही OH माइनस मिलेगा, सॉल्यूशन में लिया था और सॉल्यूशन में तो बहुत सारे OH माइनस होंगे। अब फिर से OH माइनस का काम आ गया, OH माइनस आएगा और इस प्रोटॉन को ले लेगा। OH माइनस क्या करेगा, आएगा और इस प्रोटॉन को ले लेगा H plus को। ये H plus को लेगा तो ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पर। जैसे ही H plus को लेगा ऑक्सीजन का बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, और ये क्या हो जाएगा, बाहर। ये क्या हो जाएगा, बाहर। तो बाहर क्या हुआ, N double bond C double bond O और N पर माइनस। हमने क्या लिया था, NaOH, तो इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, Na plus. तो ये तो बाहर निकल गया, ये क्या हो गया, माइनस हो गया, बाहर निकल गया। और बचा क्या हमारे पास, बचा हमारे पास, मैं यहाँ लिख दूँ क्या बचा हमारे पास, हमारे पास बचा C double bond O H, बाकी का सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H. क्या बन गया ये हमारे पास, डी अरेबिनोज। क्या बन गया हमारे पास, डी अरेबिनोज। इस तरह से डी अरेबिनोज का निर्माण हुआ डी ग्लूकोज से। ठीक है, क्या हुआ यहाँ पर, बेस आया, बेस ने प्रोटॉन लिया H plus, जैसे ही ये H plus लेगा, OH माइनस जैसे ही H plus लेगा, ऑक्सीजन पर क्या आएगा, minus charge, minus charge attack किया कार्बन पर, तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या बना, डबल बॉन्ड। कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या बना, डबल बॉन्ड। जैसे ही कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा, ये ग्रुप क्या हो जाएगा, बाहर। तो ये बाहर निकाल दिया और हमें हमारा क्या मिल जाएगा, डी अरेबिनोज। तो जल्दी से नोट कर लीजिए, इस तरह से ये रिएक्शन होता है। और ये इंटर कन्वर्जन, अगले लेक्चर में कुछ और इंटर कन्वर्जेंस देखेंगे, आगे चलेंगे फिर। अभी के लिए इतना ही, thank you.